नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Yugcharan. आइए जानते हैं 5 सितंबर की ताज़ा और badi khabar. आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट करके बताइए। साथ ही डेली अपडेट के लिए Yugcharan चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की पहली खबर है कि हरियाणा में BJP की पहली लिस्ट जारी। हरियाणा में BJP ने बुधवार 4 सितंबर को 67 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की। इनमें 8 मंत्रियों को दोबारा टिकट मिला है, 25 नए चेहरे हैं, 9 विधायकों की टिकट काटी गई है। लिस्ट में 8 महिलाएं हैं। सौ मिल नायब सैनी करनाल की जगह कुरुक्षेत्र की लाडवा सीट से चुनाव लड़ेंगे। अनिल विज को अंबाला कैंट से ही टिकट दी गई है। हरियाणा की सभी 90 सीटों पर एक फेज में 5 अक्टूबर को मतदान होगा। रिजल्ट 8 अक्टूबर को आएगा। विधानसभा चुनाव 2019 में भाजपा और जननायक जनता पार्टी के गठबंधन ने राज्य में सरकार बनाई थी। Rahul Gandhi का भाजपा पर बड़ा बयान। Rahul Gandhi ने बुधवार को jammu kashmir के रामबन और अनंतनाग में चुनावी रैली की। राहुल ने कहा, jammu kashmir से statehood छीना गया, हम इसे वापस देंगे। यहाँ राजा का शासन है, यहाँ के राजा एलजी हैं। पहले केंद्र शासित प्रदेश को राज्य बनाते थे, मोदी जी राज्यों को केंद्र शासित प्रदेश बना रहे हैं। राहुल ने pm modi, गृह मंत्री amit shah समेत अंबानी अडानी पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा, pm modi पहले छाती फैलाकर चलते थे, अब वे कंधे झुकाकर आते हैं। इस बार संसद में सिर पर संविधान रखकर घुसे। money laundering case में Supreme Court की ईडी को फटकार। Supreme Court ने बुधवार को मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले की justice Abhay S Oka, justice A Amanullah और जस्टिस एजी मसीह की बेंच ने सुनवाई की। ईडी की ओर से additional solicitor general ASG SV Raju court में मौजूद रहे। फिलहाल बेंच ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। बेंच ने ईडी से पूछा, एजेंसी आरोपी को जांच के दौरान जब्त किए दस्तावेजों नहीं दे रही है, क्या ऐसा होना आरोपी के जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन नहीं है? ऐसे बहुत ही गंभीर मामले हैं जिनमें जमानत दी जाती है, लेकिन आजकल मजिस्ट्रेट के केसों में लोगों को जमानत नहीं मिल रही। Supreme Court में याचिका, israel को हथियार सप्लाई बंद हो। Supreme Court में बुधवार को israel को हथियार सप्लाई बंद करने के लिए याचिका दाखिल की गई। इसमें कहा गया कि कई इंटरनेशनल नियम और संधियां हैं जो वॉर क्राइम करने वाले देशों को हथियार सप्लाई करने से रोकती हैं। वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण और 10 अन्य लोगों ने यह याचिका दायर की। इसमें रक्षा मंत्रालय को पार्टी बनाया गया है। इसमें वॉर क्राइम का भी हवाला दिया गया है। Supreme Court में अभी इस याचिका की सुनवाई की तारीख तय नहीं की गई है। हरियाणा में JJP ASP ने जारी की 19 उम्मीदवारों की लिस्ट। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए जननायक जनता पार्टी JJP और चंद्रशेखर रावण की आज़ाद समाज पार्टी ASP ने 19 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। इसमें पूर्व डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला समेत दो विधायकों को टिकट दी गई है। दुष्यंत के साथ अमरजीत ढांडा को जुलाना से टिकट दी गई है। इसमें सबसे चौंकाने वाला नाम आयुषी अभिमन्यु राव का है, जो भाजपा के पूर्व मंत्री राव नरबीर सिंह के भाई की बेटी हैं। जजपा ने उन्हें अटेली से उम्मीदवार बनाया है। हिमाचल में अयोग्य विधायकों की पेंशन बंद होगी। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में बुधवार को अयोग्य विधायकों की पेंशन बंद करने वाला संशोधित विधेयक पास हो गया। अब इसे राज्यपाल की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। राज्यपाल की ओर से हरी झंडी मिलने के बाद यह कानून का रूप लेगा। इस तरह का प्रावधान करने वाला हिमाचल देश का पहला राज्य बन जाएगा। इससे संविधान की दसवीं अनुसूची के तहत अयोग्य घोषित होने वाले विधायक पेंशन के हकदार नहीं रहेंगे। कंगना की इमरजेंसी की रिलीज टली। कंगना स्टारर फिल्म इमरजेंसी के मेकर्स जी स्टूडियोज ने फिल्म की रिलीज और सेंसर सर्टिफिकेट की मांग करते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। इस याचिका पर बुधवार 4 सितंबर को जस्टिस बीपी कोलाबावाला और फिरदौस पूनीवाला की बेंच में सुनवाई हुई। बॉम्बे हाई कोर्ट ने कहा कि वह सीबीएफसी को प्रमाण पत्र जारी करने का निर्देश देने में असमर्थ है, क्योंकि यह एमपी हाई कोर्ट के आदेश का खंडन होगा। कोर्ट ने यह भी कहा कि वो इतनी जल्दी इस मामले में आदेश पारित नहीं कर सकता। 18 सितंबर तक इस मामले में निर्णय लिया जाएगा और 19 सितंबर को इस मामले में अगली सुनवाई होगी। ऐसे में अब कंगना की फिल्म इमरजेंसी 6 सितंबर को रिलीज नहीं हो पाएगी। सोना चांदी में लगातार चौथे दिन गिरावट। सोने चांदी की कीमतों में लगातार चौथे कारोबारी दिन गिरावट है। India Bullion and Jewellers Association IBJA के अनुसार बुधवार को 10 ग्राम 24 कैरेट सोने का भाव दो सौ चौदह रुपये गिरकर इकहत्तर हजार दो सौ अस्सी रुपये पर आ गया है। मंगलवार को इसके दाम इकहत्तर हजार चार सौ चौरानवे रुपये प्रति 10 ग्राम थे। वहीं चांदी एक हजार दो सौ चालीस रुपये गिरकर इक्यासी हजार अड़तीस रुपये प्रति किलो हो गई है। Australia ने 9.4 ओवर में चेज किए 155 रन। Australia की टीम एडिनबरा में हुए पहले टी ट्वेंटी में Scotland पर कुछ ज्यादा ही भारी पड़ गई। Scotland ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में किसी तरह एक सौ चौवन रन बनाए। Australia के लिए स्कोर इतना छोटा साबित हुआ कि टीम ने 9.4 ही ओवर में 155 रन बना दिए। कंगारू टीम से ट्रेविस हेड ने 25 बॉल पर 80 और कप्तान मिचेल मार्श ने 12 बॉल पर उनतालीस रन बनाए। Australia ने पावर प्ले में 113 रन बनाए, जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में हाईएस्ट स्कोर है।
सलमान के घर फायरिंग करने वालों को दाऊद का डर। salman khan के घर पर फायरिंग करने के आरोप में जेल में बंद विक्की गुप्ता और सागर पाल को अपनी हत्या का डर सता रहा है। आरोपियों के वकील ने बताया कि दोनों ने जेल अधिकारियों से इसकी शिकायत की है। उनके परिवार वालों ने महाराष्ट्र और बिहार सरकार से शिकायत करके सुरक्षा की मांग की है। उनका दावा है कि अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के गुर्गों द्वारा विक्की और सागर की हत्या की साजिश रची जा रही है। भारत को 40 साल बाद पैरालिंपिक में शॉटपुट में मेडल मिला। 4 सितंबर को पेरिस पैरालिंपिक में भारत के सचिन सरजेराव खिलारी ने पुरुषों के shot put F forty six category में सिल्वर मेडल जीत लिया है। वे 40 साल में पैरालिंपिक शॉटपुट में मेडल जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष एथलीट बन गए हैं। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में आठवें नंबर पर खिसका Pakistan. Pakistan की टीम आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में आठवें नंबर पर खिसक गई है। उसे बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज हार से दो स्थान का नुकसान हुआ है। फिलहाल Pakistan के पास छिहत्तर रेटिंग पॉइंट्स हैं। उन्नीस सौ पैंसठ के बाद से यह पाकिस्तानी टीम की सबसे कम रेटिंग है। मेन भारतीय टीम 120 पॉइंट्स के साथ दूसरे पायदान पर है, जबकि Australia टॉप पर है। rahul dravid rajasthan royals के हेड कोच बनेंगे। टीम इंडिया के पूर्व हेड कोच rahul dravid अब आईपीएल फ्रेंचाइजी rajasthan royals के हेड कोच बनेंगे। टीम के एक अधिकारी ने news एजेंसी पीटीआई को बताया, उनकी फ्रेंचाइजी के साथ डील साइन करने की बातचीत आखिरी चरण में चल रही है। वे जल्द ही मुख्य कोच का पद संभालेंगे। वे इस साल के अंत में होने वाले ऑक्शन से पहले खिलाड़ी रिटेंशन जैसे मुद्दों पर टीम के साथ काम करना शुरू करेंगे। हालांकि अब तक फ्रेंचाइजी की ओर से कोई ऑफिशियल बयान नहीं आया है। टीम इंडिया में द्रविड़ की कोचिंग स्टाफ टीम के मेंबर विक्रम राठौड़ भी रॉयल्स के साथ डील साइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी आज की badi khabar. आपने अभी तक Yugcharan को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें।